Petition exams में पूछे जाने वाली English के लिए चैनल को आप subscribe करें और bell icon दबाएं ताकि आपको notifications सबसे पहले मिल सकें नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है मुझे पता है बहुत time हो गया था मुझे कुछ भी upload करे हुए but the whole thing is जो चल रहा है SSE में उसको देखते हुए I had no right direction to upload any video but today we can see that there has been a very nice update as per QMath 48 minutes ago they have uploaded that the new vendor for the SSE examinations has been given to TCS वैसे तो SSE Tube ने 2 hours पहले ये update किया था कि जो नया vendor है वो finalize हो चुका है और जो examinations है वो February तक या फिर January तक start हो जाएंगे but कौन सा vendor था ये उन्होंने update नहीं किया था but QMaths यहाँ पे एक hint दे रहा है कि जो नया vendor है that might be TCS तो हमारे लिए एक काफी अच्छी चीज निकल के आती है जो कि देखे TCS की बहुत अच्छी reputation है expecting कि अब जो exams होंगे वो सही तरीके से होंगे at least examination center में जब हम जाएंगे या जो हम paper देंगे उसमें वो छोटी-छोटी दिक्कते जो आती थी वो नहीं आएंगी तो अभी तक दो चीजे अच्छी निकल के आई हैं एक तो ये कि जो vendor है वो TCS हो सकता है दूसरा ये कि 2018 exams के लिए normalization को exam में use किया जाएगा still बहुत सारे questions होंगे आपके दिमाग में जो कि आप चाहते हैं जिनका की answer मैं दूँ मैं खुद काफी दिनों से ये चीज देख रहा हूं जो court case चल रहा है हमारा वो किस direction में जा सकता है but मैं आपको एक बात बता दूँ मैंने hope भी नहीं छोड़ी है and I am still preparing for the worst मैं खुद पढ़ाई कर रहा हूं वापस से मेरी marks थे 496 but I still know that anything can happen so मैं खुद भी पढ़ाई कर रहा हूं regularly और मैं आप लोगों से भी यही चाहूंगा कि आप लोग पढ़ाई ना चोड़ें आप एक बात को समझिए कि अगर exam cancel होता है तो SSC आपको बहुत ही कम time देने वाली है चाहे तो वो हमारा re-exam हो क्योंकि 2019 के अंदर SSC को technically 3 paper करवाने पड़ेंगे CGL के अगर paper cancel होता है 17 वाला, 17 का pre, 18 का pre and 19 का pre अगर वो 19 के pre को delay भी कर देते हैं या फिर year end में अगर कर देते हैं तो भी उन्हें 2 pre और 2 main 2018 में करवाने पड़ेंगे तो आप देख लीजिए आपको back to back examinations देने हैं सिर्फ CGL के बात कर रहा हूं है अगर आप eligible है 10 plus 2 के लिए या CPO के लिए तो आपको बिलकुल भी time नहीं मिलने वाला एक अच्छी बात यह है कि syllabus same रहेगा, जो scheme of examination है वो same रहेगी so it is smart and it is better that we are prepared I hope आपको यह update अच्छा लगा होगा please video को share जरूर कर दे and don't forget to like the video thank you very much